Hello friends, मैं हूं aziz shaikh, आप देख रहे हैं movies talk channel, जिस पर आज मैं बात करने वाला हूं डिज्नी प्लस पर आने वाली एमसीयू की यूनिवर्स की सीरीज moon knight के First Reaction Review के बारे में, जिसे लेकर क्रिटिक्स की राय निकल कर आ चुकी है। जो moon knight की सीरीज को लेकर क्या सोचते हैं, चलिए उन्हीं सभी के सभी डिटेल्स पर बात करते हैं। लेकिन उससे पहले बनेगी मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट, जो कि है इस चैनल को Subscribe, वीडियो को लाइक और शेयर करने की। सो फ्रेंड्स, तो क्रिटिक्स की तरफ से ये बात कंफर्म कर दी गई है कि उन्हें moon knight की सीरीज के पूरे एपिसोड्स दिखाए नहीं गए हैं, जिसके पहले सीजन में हमें टोटल छह एपिसोड्स देखने मिलने वाले हैं। लेकिन इस बार उन सभी के लिए एमसीयू वालों की तरफ से पूरे चार एपिसोड्स प्रोवाइड किए गए हैं और इसी को लेकर उनके रिएक्शन निकल कर आए हैं, पूरे रिव्यू की डिटेल नहीं, जिसके लिए फिलहाल तो अभी टाइम है, या फिर सिंपली कहूँ तो सीरीज के रिलीज होने के एक हफ्ते पहले इस सीरीज के फाइनल रिव्यू निकल कर आएंगे। लेकिन जिस तरीके के रिएक्शन उन सभी की तरफ से प्रोवाइड किए गए हैं इसके चार एपिसोड को देखकर, उसमें ज्यादातर तो क्रिटिक्स की बात इसी चीज को रिपीट कर रही थी जिस टॉपिक पर इसके पहले ऑस्कर आइजैक भी आकर अटके थे, यानी कि सीरीज के लीड। और उनका कहना यही है कि ये सीरीज एमसीयू के यूनिवर्स की आयरन मैन के बाद बनी एक ऐसी सीरीज है जिसमें कैरेक्टर डेवलपमेंट पर इतना ज्यादा ध्यान दिया गया है। यानी एक हिसाब से देखा जाए तो ऑस्कर आइजैक का कहना यही है कि जितनी बेस्ट तरीके से एमसीयू की तरफ से आयरन मैन फिल्म की फर्स्ट ओरिजिन को प्रिपेयर किया गया था, moon knight को भी कुछ उसी तरीके की ट्रीटमेंट देकर इस सीरीज को बेस्ट से भी बेस्ट बनाने की कोशिश की है। और अब क्रिटिक्स के अकॉर्डिंग उसका पे ऑफ भी निकल कर आ रहा है, क्योंकि इस कंपैरिजन के अलावा उनकी तरफ से इस सीरीज को एमसीयू में बनी हुई काफी यूनिक सीरीज भी कहा जा रहा है, यानी कि एक ऐसी सीरीज जिस टेक पर एमसीयू वाले कभी गए ही नहीं। और अब उन सभी की कंपैरिजन की जाए तो ज्यादातर तो इस सीरीज की कंपैरिजन इंडियाना जोन्स फिल्म से की जा रही है और साथ ही साथ नेशनल ट्रेजर से भी, जो दोनों ही फिल्में ट्रेजर हंटिंग पर बेस्ड है। लेकिन moon knight की सीरीज को देखकर कुछ ऐसा ही लगता है कि इस सीरीज में भी तलाश ऑस्कर आइजैक के कैरेक्टर को नहीं बल्कि फिल्म के विलन का हो या फिर ईथन हॉक को मून गॉड यानी कि कुंशु के वरदान की है, जिसे लेकर मार्क स्पेक्टर क्या कुछ करेगा, ये सीरीज हमें वही सारी की सारी डिटेल प्रोवाइड करने वाली है। और इसके अलावा नेगेटिविटी की बात करें तो उसमें फिलहाल तो कहा यही जा रहा है कि moon knight की ओरिजिन को जिस तरीके से एमसीयू वाले एक्सप्लोर कर रहे हैं, उसमें जो हॉरर वाइब डाली गई है, जी हाँ हॉरर, वो डाई हार्ट फैंस को बिल्कुल भी पसंद नहीं आएगी। लेकिन मुझे लगता है कि इससे शो में इंटरेस्ट भी बहुत ज्यादा बढ़ेगा। और सबसे बड़ा जो क्वेश्चन है उसका जवाब किसी भी क्रिटिक्स की तरफ से नहीं दिया गया है कि ये सीरीज एमसीयू के यूनिवर्स की कितनी ज्यादा डार्क बनाई गई है, जो कि असल में एक अनफॉर्चुनेट ही रहेगा। यानी कि अब इसका पता हमें खुद सीरीज देखकर ही चलेगा, उसके पहले बिल्कुल भी नहीं। जिसके लिए फिर क्या, बस हमें वेट ही करना है इस सीरीज की ऑफिशियल इस मंथ की तीस तारीख के रिलीज होने का, जिसे देखने के बाद आपके साथ साथ मेरा रिएक्शन क्या रहेगा वो मैं आपको वीडियो बनाकर बता दूंगा और आप उसी वीडियो के नीचे कमेंट कर कर, क्योंकि अब वक्त है वीडियो को यहीं पर खत्म करने का। मैं हूं aziz shaikh, आप देख रहे थे movies talk चैनल, जिसे अगर आपने अभी तक Subscribe नहीं किया है तो Subscribe कर लीजिए और बगल में बने हुए इस बेल आइकन के साथ साथ नोटिफिकेशन को भी ऑल पर क्लिक कर दीजिएगा। बाकी अब मैं मिलता हूं जल्दी आपसे दूसरी किसी वीडियो में किसी और फिल्म या फिर किसी और सीरीज के टॉपिक पर बात करते हुए। तब तक के लिए आप मेरे चैनल के बाकी दूसरे वीडियोस को भी इंजॉय कीजिए। Till then bye.